नमस्कार साथियों, मैं सतीश मेहरा। आज हम बात करेंगे कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी की जो उम्मीदवारों की सूची दोनों पार्टियों द्वारा जारी की गई है, उस सूची जारी होने के बाद जो दोनों पार्टियों में बगावत का दौर शुरू हुआ है, उस बगावत के दौर में किस पार्टी को ज़्यादा नुकसान होगा और किस पार्टी, कौन सी पार्टी अपना जो नुकसान होने से अपने आप को बचा सकती है, तो आज हम इस बारे में बात करेंगे। आज कांग्रेस, जैसा कि आपको पता है कि कांग्रेस की जो इकतालीस उम्मीदवारों की दो सूचियां हैं वो जारी हो चुकी हैं और उसमें इकतालीस में से 28 जो जो विधायक हैं उन विधायकों को दोबारा से टिकट दी गई है। इसके साथ साथ एक विनेश फोगाट को जुलाना से टिकट दी गई है। विनेश फोगाट जो एक जानी मानी हस्ती हैं खेल खेल के एक क्षेत्र में, उन्होंने एक इंटरनेशनल लेवल पे ओलंपिक तक नाम कमाया है। तो उसके बाद जो दो विधायक हैं, रामकरण काला को शाहबाद से टिकट दी गई है और धर्मपाल गोंदर को नीलोखेड़ी से टिकट दी गई है। ये भी दोनों विधायक हैं। रामपाल काला जो जजपा छोड़कर कांग्रेस पार्टी में आए हैं और जो धर्मपाल गोंदर हैं जो आज़ाद विधायक हैं, दोनों ने अच्छे मार्जिन से 2019 में चुनाव जीता था। और इसलिए हम कह सकते हैं कि कांग्रेस पार्टी ने जो टिकट दिए हैं वो तीस विधायकों को टिकट दिए हैं। ऐसे में तीस विधायकों को टिकट देने के पश्चात कांग्रेस में जो एंटी इनकम्बेंसी विधायकों के प्रति देखी गई थी, उसमें मुझे लगता है वो कांग्रेस पार्टी कंट्रोल करने में सफल हो पाई है, क्योंकि पीछे भारतीय जनता पार्टी की सरकार पिछले सब दस साल रही है और जो विधायक 2019 में बन के आए थे, ये विधायकों का रिपीट होना मुझे लगता है बहुत ही आसान होगा। कांग्रेस अपनी जो आने वाली सूची है, कांग्रेस के सूत्रों से ये पता चल रहा है कि दो सूची और उम्मीदवारों की कांग्रेस द्वारा जारी की जाएगी और उन दो सूचियों को जारी करने में कांग्रेस बहुत ही फूक फूक कर कदम रख रहे, रख रही है ताकि उनको बगावत का सामना ना करना पड़े। अगर ज़्यादा बगावत करनी पड़ी तो कांग्रेस किस प्रकार से उनको अपने आप को कंट्रोल कर पाएगी और उन बागियों को कैसे मना पाएगी, ये बात आगे देखने वाली है। और ये तो तय है कि कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी में जिस भी पार्टी में ज़्यादा बगावत होगी उस पार्टी को ज़्यादा चुनाव में ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ेगा। भाजपा की अगर बात करें तो भाजपा ने अभी तक एक लिस्ट जो है ना अपने सड़सठ विधायकों की जारी की है और इस लिस्ट जारी होने के बाद भाजपा में जो है बगावत का दौर थमने का नाम नहीं नहीं ले रहा। लोगों यहाँ तक कहने लगे हैं कि सूची सड़सठ की जारी हुई है, बगावत दो सौ सड़सठ ने की है। तो जो बगावती जो बागी नेता है भारतीय जनता पार्टी उनको कैसे मना पाएगी, कैसा मान मनोबल उनका कर पाएगी, तो ये भविष्य में भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत ही एक चुनौती बनी हुई है। और बीजेपी की अभी तक 10 जो नेता हैं जो बगावत कर चुके हैं, उन्होंने आज़ाद उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। इसके साथ साथ भारतीय जनता पार्टी के कई नेताओं ने पार्टी भी छोड़ी है। तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत ही एक बहुत मुश्किल स्थिति बनी हुई है। हालाँकि भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का कहना है कि चाहे पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी हों या या जो वर्तमान मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी हो, उन दोनों का यही कहना है कि जो गुस्से में है हमारे नेता, हमारे कार्यकर्ता, उनको हर हालत में मनाया जाएगा। और हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी तो ने तो यहाँ तक जो संकेत दिए हैं कि यदि अगर ज़्यादा विरोध हुआ तो एक दो सीट अगर बदली भी जा सकती है। भारतीय जनता पार्टी में जो नेताओं ने बगावत की उसमें शशि रंजन परमार हैं, जो तोशाम से चुनाव लड़ने के इंटरेस्टेड थे, और जीएल शर्मा ने तो बगावत की है, जो कार्यकारी अध्यक्ष भी थे, और उन्होंने तो कांग्रेस पार्टी भी ज्वाइन कर ली है। इसके साथ साथ कविता जैन है, जो सोनीपत से दो बार विधायक रही हैं, और कर्णदेव कंबोज हैं, उन्होंने पार्टी छोड़ी है और बहुत गुस्से में हैं। इसके साथ साथ और कई नेता हैं जो अपने अपने समुदायों को रिप्रेजेंट करते हैं, उनका प्रभाव है अपने अपने समुदाय समुदायों में। यदि भारतीय जनता पार्टी नेताओं को मना लेती है तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी को फायदा होगा। यदि मनाने में इन नेताओं को जो है ना नाकामयाब रहती है तो उनके जो संबंधित समुदाय हैं उन समुदायों में भारतीय जनता पार्टी का वोट कम होगा। भारतीय जनता पार्टी का जो मान मनोबल का जो दौर है वो चल रहा है। कई नेताओं को मना भी लिया जाएगा और कई जो नेता हैं उनका मुझे लगता है एक दो नेताओं का जो जो टिकट जो बदलने की जो बात है वो भी भारतीय जनता पार्टी कर सकती है। जो फायदा नुकसान होगा दोनों पार्टियों में वो सीधी सी बात है, जिस पार्टी में ज़्यादा बगावत होगी, जिस जिस पार्टी में बगावती जो नेता है वो आज़ाद उम्मीदवार के चुनाव के रूप में चुनाव लड़ेंगे, उस पार्टी को ज़्यादा नुकसान होने वाला है। और कांग्रेस पार्टी की अगर हम बात करें तो कांग्रेस पार्टी हरियाणा में मुझे लगता है एक या दो दिन में तय हो जाएगा कि कांग्रेस पार्टी इंडिया इंडिया अलायंस के रूप में चुनाव लड़ेगी या अकेली चुनाव लड़ेगी। इंडिया अलायंस के रूप में अगर चुनाव लड़ती है तो कांग्रेस पार्टी आप पार्टी से और सपा से समझौता होगा। आप पार्टी को मुझे लगता है छः से सात कांग्रेस पार्टी सीटें दे सकती है, और जिसमें कलायत है, जींद है, पेवा है, गुला है, फरीदाबाद है और फरीदाबाद एक, इसके अलावा एक आध सीट और आप पार्टी के खाते में जा सकती है। हालांकि अभी तक इन जो सीटें हैं इनके बारे में कोई समझौता नहीं हो पाया है, लेकिन दोनों पार्टी के नेताओं का ये मानना है कि अंततोगत्वा समझौता होगा और इस समझौते के तहत अगर इंडिया अलायंस के रूप में कांग्रेस चुनाव लड़ती है तो इंडिया अलायंस को काफ़ी फायदा भी होगा, क्योंकि आप पार्टी का जो नेतृत्व है वो अरविंद केजरीवाल जी करते हैं और हरियाणा में सुशील गुप्ता आप पार्टी के बड़े नेता हैं। अगर आप पार्टी का कांग्रेस पार्टी से अलायंस होता है, इंडिया इंडिया अलायंस के रूप में दोनों चुनाव लड़ते हैं तो तो वैश्य समुदाय का वोटर है उसका कांग्रेस पार्टी को फायदा फायदा होगा। और वैसे भी सुशील गुप्ता जो आप पार्टी के नेता, उन्होंने कुरुक्षेत्र से लोकसभा का चुनाव लड़ा था और कुरुक्षेत्र उस लोकसभा के चुनाव में कुरुक्षेत्र के अंतर्गत आने वाली जो चीका है, पेवा है, शाहबाद है, कलायत है, इन चार विधानसभा क्षेत्रों में उन्होंने अच्छी जीत दर्ज की थी। और मुझे लगता है इन चारों जो विधानसभा क्षेत्र हैं इसमें आप पार्टी को फायदा होगा। हालांकि शाहबाद की टिकट पर, शाहबाद की जो विधानसभा है वहाँ पर कांग्रेस पार्टी चुनाव लड़ने जा रही है, लेकिन तीन जो विधानसभा क्षेत्र हैं जिसमें कांग्रेस पार्टी लोकसभा में जीत चुकी है उसमें निश्चित रूप से कांग्रेस पार्टी को फायदा मिलेगा। अल्टीमेटली अगर हम बात करें तो जो बागी जो दोनों पार्टियों के होंगे वो उसमें किसको नुकसान होगा और किस कौन अपने बागियों को जो कंट्रोल कर पाएगी। तो अब तक यही सामने आ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी में जो जो सबसे अधिक बागी हुए हैं, जब से सबसे अधिक जो नेता उनके कार्यकर्ता पदाधिकारी नाराज हुए हैं, उससे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी को आने वाले विधानसभा में एक बहुत चुनौती का सामना करना पड़ेगा, नुकसान ज़्यादा होने की संभावना है। उधर कांग्रेस पार्टी की अभी एक या दो उम्मीदवारों की सूची वो भी आने वाली है। देखने वाली बात ये होगी कि कांग्रेस पार्टी अपने जो बागी उम्मीदवारों का उन्हें डर लग रहा है, अगर उनको संयम कर पाई, उनको कंट्रोल कर पाई तो मुझे लगता है कांग्रेस पार्टी फायदे में रहेगी। अदरवाइज मोटे मोटी बात यह है कि जिस पार्टी के ज़्यादा बागी नेता होंगे, पदाधिकारी होंगे, उस पार्टी को अल्टीमेटली विधानसभा चुनाव में नुकसान होगा।